हमें सुनने के लिए यहां आप लोग पहुंचे हैं बड़ी संठ्या में पहुंचे हैं इसके लिए मैं आप सभी लोगों का हार्दिक बिल से आभार परगट करती हूँ आप सोसे हमारी माताएं बहने भी बड़ी संठ्या में हमें सुनने के लिए इधर पहुंचे हैं उनका भी मैं दिक से आभार पर गड़ करती हूँ और पुरी उमीद करती हूँ कि बोट वाले दिन जिस दिन बोट पड़ेगा उस दिन हमारी माताई भेने पुर्सों से पीछे नहीं रहेंगी बलकि पुर्सों को पीछे करके स्विक से पर आपकाई के खड़ी होकर अपने गड़बन में के उमीद्वारों को बोट डालेगी वैसे आप लोगों को ये मालूम है कि आजादी के बाद किविंद्र वे आपके बिहार परदेश सहीद देश के अधिकांस राजों में भी जादा तर्या सुरू में कांग्रेस पार्टी ही सत्ता में आसीन रही है लेकिन जब कांग्रेस पार्टी के राज में यहां बिहार परदेश के भी सर्व समाज में से विसेश कर गरीब, उपेक्षिप, वै कमजोर वर्गों के लोगों का पूंट रूप से सही विकास पर उठान आदे नहीं हो सका इतना ही नहीं बलकि जब इने यहां अपने पुद के राजे में भी अपने पुद के बिहार परदेश में भी रोटी रोजी के सादन का रूजगार आदे नहीं मिले तो तब उस समय अन्य राज्यों की तरह जहां आपके बिहार परदेश से भी बड़ी संख्या में ये लोग अपनी रोटी रोजी के लिए देश के अले बड़े बड़े शहरों में महालगरों में जाकर बसकर जिसके इस बार कोरोना महामारी के दोरान हमें काफी जादा दुख दिखने लिए से काफी जयादा दूट दशा देखने के लिए मिली है। जिनके बिहार में बापिस आने पर आपके बिहार से भी लोग भाने पर रोटी रोजी के लिए देश के जो दूसरे राजे में उनके बड़े-बड़े महानगरों में रोटी रोजी के लिए गए बिहार से भी और बिहार से क्यों रहें तो कि यह दी यहां पर बिहार में यहा बादन उप्रप्ट करा देती है तो मेरे का लोग को यहां पे रोटी-रोजी के लिए दूसरे शहरों महानदरों में जाकर नहीं बसना पड़ता है लिकान एक बाद कोरूडा महामारी के दुरां हमें जो लोग भी चाहिए बीहां से उपकर पंदेश में देश की अल्याहों और राजयों से जो लोग भी रोटी-रोजी के लिए जाकर वहां पर बस गई बड़ी-बड़ी कश्मों में महानदरों में तो इस बात को उड़ा माहमारी के चलते हमें वानों की काफी जुर्दशा देखने के लिए भी आपके बिहार परदेश के लोगों की भी काफी जुर्दशा हमें देखने के लिए भी जिनके बिहार में बहुत भी काने पर पिर सरी नतीज की सरकार में भी सब्सक्रा कोई खास इसके साथ ही आप लोगों को यह भी मालूम है कि यहां सूर्प में कांड़ेस पार्टे से रहे गंगे शार्ट काल में उनके गलत हुईतियों गलत कारे पुर्णाले की वदे से जब इस पार्टी सब्ता से बाहर हो गई तो तब यहां कुछ स्थान ये पार्टियां सत्ता में आ गए और पिछले कुछ वर्षक से तो यहां लगातार गडबंदर की ही सरकारे चल रही हैं के लिकर तात् judgment यहां व्याद्मडेस में अभी तक जिंवी पार्टियों की सरकारे रही थो उनके से में सलमाथम्णा मैं से मिसेज कर दलितों यहां पर दलित की केटेगरी बना दी हैं, दलित हैं, महादलित हैं, आदिवासियों, पिश्ड़े वर्गों, मुस्लिब में अन्य धार्मिक अलपसंट्रकों का, तथा गरीबों, मजदूरों, मिसानों, छोटे गरपारियों, एवं अन्य महलत का स्लोगों का भी कोई दलितों, महादलितों, आदिवासियों, अन्य मिश्ड़े वर्गों को आरक्षन का पूरा लाग नहीं मिल पा रहा हैं, और उनका आरक्षन का कोटा अभी भी अधूरा पड़ा है, और इतना ही नहीं, आप तो आपके आरक्षन को, पर तुझे बागया साफ डॉक्टरों मि करके अथक प्रयासों से, दलितों को, आदिवासियों को, अन्य पिछड़े वर्गों के लोगों को जो आरक्षन का लाग मिला है, तो उसकों भी अब धीरे-धीरे, एक सोची, संधी, रन्निती और सडियंत के दहर, जो जातीवादी मानसिक्ता के लोग हैं, तो जो इन वर् आरक्षन को भी धीरे-धीरे खतम करने के प्रयास में लग रहे हैं, और इतना ही नहीं, बल्कि आपको प्राइवेट सेक्टर में इन वर्गों के लिए आरक्षन के विवस्ता किये, बिना ही केंद्रवय राज्यों में भी ज्यादा तर सरकारी कारिये, प्राइवेट इसमें इन वर्गों के लोगों को बहुत कम ही आरक्षन का लाम मिल पा रहा है, इसके साथ ही इन वर्गों को जुर्म जाती से निजाद दिलाने के लिए बने कानूनों को भी अभी विरूदी पार्टियों की सत्तारों में काफी हद तर प्रभावियनी बना दिया गया है, जिससे इनके उपर अन्याय वर अत्याचार करने वाले लोगों का मनोबल अब और भी ज़्यादा बढ़ गया है, जो अब इनका काफी ज़्यादा शूशन कर रहे हैं, इसके इनके साथ साथ या ब्यहार परदेश सही, पूरे देश में मुस्लिम वर अन्या धार्मिक पुलासा केंदर सरकार की सच्चर कमेंटी की रिपोर्ट में भी किया गया है, इसी पकार अपर कास्ट समाज में से गरीब लोगों की भी खास का रोटी-्रोजी के मामले में अभी तक काफी ज़्यादा ध्यानी हालत बनी हुई है, और इन सब का मुख्यकारन हमारी पार्ट केंदर वे राज्यों में तता यहां के द्यार परदेश में भी अब तक जा रही सबी सरकारों के जादातर जातीवादी आरे परनाली को ही जिम्मेवार मान कर चलती हैं, और इस मामले में खास कार इनके गलप आर्टिक नितियों को भी वज़े सही, अभी भी बेरोजगारी मेहनाई आदी काफी जादा बल रही है, पूरे देश में हर इस्तर पर ब्रस्ताचार भी काफी जादा बला है, जिससे आपका बिहार परदेश भी अच्छोता नहीं रहा है, यह आप लोगों को मालूम है, बिहार परदेश काफी बड़ा परदेश है, आप लोग बसों से कि यह उमीद करके चल रहे थे, कि जिस्मी पार्टी की यहां सरकार बनेगी, तो आप लोगों को रोटी रोजी के शादू हुए और बेहार से जो लोग यहां से रोटी रोजी के लिए बहार बड़े-बड़े कस्पों महानगरू में जाकर बस गये, वो वापिस आ जाएंगे उनका बापिस आना तो बहुत दूर की बाट, जो लोग यहां पर कुरूना महामारी के चलते बापिस भी आ गये थे, तो यह लोग सोच के चल रहे थे, कि सरी नितीश की सरकार उनका परभन करेगी, उनको रोटी रोजी के सादन देगी, लेकिन उनको नहीं दिये, जिसकी बदे से जो लोग पुलाइन करके इधार आगे थे, ठीट से वो रोटी रोजी के लिए वापिस सर्योगी, यह कितने दुखी बाट है, और सरकार अब कहती है, चाहे तो स्री लालू मसाध्यादब की सरकार हो, चाहे स्री नितीश की सरकार हो, इनको काफी लंबा समय सरकार चलाने का इनको मुका मिला है, लेकर इनोंने आप लोगों को यहाँपर जो इस्ताहिये लोगो उनको रोटी रोटी पे साधर नहीं दे, उनको लोगो नहीं दे, लेकिन जब़ रूप जलाव चन्ड़ा है, तो आप लोगों के भोल के खातिर, कोई बोलता हम 10 लाग इनको नूक्री देगे, कोई बोलता हूं इसलाओ। इनको किसने मना किया था? आप लोगों को नंदे असे तक या सत्ना में रहें, तो इनको नूक्री क्यों नहीं दे? ज़िए इनको नोकरी दी होती तो इनको रोटी रोजी के लिए बाहर नहीं जाना पड़ता है और कुरोना महामारी के चलते हैं हमें इनकी काफी बिर्दसा कुरिदीश के देखने के लिए नहीं बिलते हैं इसलिए इन सब खाथ बातों को ध्यान में रखकर ऐसी पार्टियों की सरकारों को अब आप लोगों को यहां और ज्यादा अजमानी की दरुद्धत नहीं है कितना अजमा होगे आप लोग आप काफी अजमा चुके हैं आप लोग काफी महा गढ़बन्दन को भी और वो दूसरा गढ़बन्दन है इनकी सरकार है कितना अजमा होगे आप लोग आप लोग 15-15 साल कर लिए और कितना अजमा होगे तो मैं जमस्तियों कि अब आप लोगों को इनको और जादा जमाने की जरूरतरी है और अब आपको यहां अपने बिहार परदेश में इस बार विधान सबा के लिए हो रहे हैं आप चुनाओं में केवल अपने बने नए गड़ बंदन के ही सरकार बनानी होगा केवल अपने नए बनेट को बनाना पडा है और आपको यह अपने बिहार परदे शम और विदान सबा के लिए हो रहे हैं आप चुनाओं में केवल अपने नए बने गड़ बंदन की ही सरकार बनानी होगी और जदी ऐसा हो जाता है हमारे इस नए गड़ बंदन की सरकार बन जाती है अर्थाग जदी ऐसा हो जाता है तो फिर गड़ बंदन की ओर से यहां बेहार परदेश का मुख्य मंत्री श्री उपेंदर कुस्वाजी को ही बनाया जाएगा। तो मुझे फिर पूरी उबीद है कि फिर ये उक्तर प्रदेश में बीएफ़पी के रहे साशनकाल की तरह ही जहां हर मामले में वे हर इस्तर पर अपने सर्व जन हिता हैं वे सर्व जन सुखाय की मिलितियों पर अधारती अधारती सर्कार चलाई है। और इस मामले में मैं आप लोगों को ये भी बताना चाहती हूं। कि जब युक्री में चार बार मेरे में इप्षित्ने सर्कार बने हमने दूसरे राजयों की तरह तो उत्तर परदेश में हमने बेरोजगार लोगों को बेरोजगार भता नहीं। हजार रुपे, पंद्रा सु रुपे, यह हमने नहीं दिये थे, बल्कि हमारी सरकार ने, उत्तर परदेशन सर्व समाद में से, जो गरीब और बेरोजगार लोग थे, तो उनको बेरोजगारी भता नहीं, बल्कि उन्हें बड़े पेमाने पड़ सरकारी, बैं गेर सरकारी छे प्रित्रों में सीधे तोर पर हमने उनको बड़ी तदारने नोप्री हमें उप्लाव करें